नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। जैसा कि आप जानते हैं कि मैं आपको RPF CONSTABLE के प्रीवियस ईयर के QUESTION PAPER SOLVE करा रहा हूँ। इससे पहले मैंने आपको RPF SI के प्रीवियस ईयर के QUESTION PAPER SOLVE करा रहे हैं। अगर आप RPF SI की वीडियो भी देखना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने प्लेलिस्ट का लिंक दे दिया है, आप वहाँ से जाकर उनको देख सकते हो। RPF CONSTABLE के भी मैंने आपको अट्ठारह सेट सॉल्व करा दिए हैं। आज आपके लिए लाया हूँ उनतीसवां सेट, जो हुआ था दस दो दो हज़ार उन्नीस की सेकेंड शिफ्ट को। तो बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है दोस्तों, सिमलीपाल बायोस्फीयर रिजर्व किस राज्य में स्थित है? यह है आपका ओडिशा में स्थित। ऑप्शन नंबर एक सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दो, भारोत्तोलकों के वर्गीकरण के लिए निम्न में से किस परिमाप का उपयोग किया जाता है? इसमें उपयोग किया जाता है शरीर के भार का। ऑप्शन नंबर एक सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तीन, कश्मीर के श्रीनगर से उत्तर दक्षिण गलियारा निम्न में किस तटवर्ती क्षेत्र को जोड़ता है? ये जोड़ता है दोस्तों कश्मीर से कन्याकुमारी को। ऑप्शन नंबर दो सही आंसर हो जाएगा। इस गलियारे की जो कुल लंबाई है वह है चार हज़ार छिहत्तर किलोमीटर। ये बात आप याद रखेंगे। ऑप्शन नंबर दो हमारा सही आंसर यहाँ पर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर, भारतीय संविधान में कितने मूल कर्तव्यों का उल्लेख है? इसमें उल्लेख है ग्यारह मूल कर्तव्यों का। इस संविधान के भाग चार के अंतर्गत आते हैं। संविधान के अंतर्गत चार कै के अंतर्गत आर्टिकल है आपका इक्यावन कै, उसके अंतर्गत ही आ, आते हैं। और उन्नीस सौ छिहत्तर में बयालीसवें संशोधन द्वारा पहली बार संविधान में दस कर्तव्य जोड़े गए। उसके बाद छियासीवां संशोधन के द्वारा इसमें एक कर्तव्य जोड़ा गया। तो कुल मिलाकर इनकी संख्या हो गई ग्यारह। वर्तमान में हमारे जो मूल कर्तव्यों की संख्या है वो है दोस्तों ग्यारह। ऑप्शन नंबर एक सही आंसर यहाँ पर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव, निम्नलिखित में से किसे प्रति सेकंड दोलनों की संख्या कहा जाता है? ये कहा जाता है आवृत्ति को। आवृत्ति का इकाई होती है दोस्तों हर्ट्ज। हर्ट्ज इसकी इकाई होती है, ये बात आप याद रखेंगे। ऑप्शन नंबर तीन सही आंसर हमारा हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स, प्रशुल्क एवं व्यापार पर सामान्य समझौता गैट किस वर्ष अस्तित्व में आया? ये अस्तित्व में आया था उन्नीस सौ अड़तालीस को। ऑप्शन नंबर तीन सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन, धातु के सोडियम हाइड्रोक्साइड से अभिक्रिया करने पर कौन सी गैस उत्सर्जित होती है? ये उत्सर्जित होती है हाइड्रोजन। ऑप्शन नंबर चार सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एट, भारत के संविधान सभा के गठन का विचार पहली बार किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया? ये प्रस्तुत किया गया था मानवेंद्र नाथ राय के द्वारा। इनको हम एम एन राय भी कहते हैं। और इन्होंने ये विचार दिया था पहली बार उन्नीस सौ चौंतीस में। ये बात आप याद रखेंगे, उन्नीस सौ चौंतीस में संविधान सभा का पहली बार विचार किसने दिया था? एम एन राय ने। तो ऑप्शन नंबर तीन सही आंसर हमारा हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन, दो हज़ार अट्ठारह में भारत की प्रसिद्ध खिलाड़ी पीटी उषा किस खेल की राष्ट्रीय पर्यवेक्षक बनाई गई? ये बनाई गई थी दोस्तों एथलेटिक्स की। किसकी? एथलेटिक्स की। ऑप्शन नंबर चार सही आंसर हो जाएगा। पायली एक्सप्रेस के नाम से भी इनको जानते हैं, ये बात आप याद रखेंगे। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दस, वर्ष अट्ठारह सौ उनासी में ब्रिटिश सरकार ने किस देश के शासक के साथ गंडमक की संधि पर हस्ताक्षर किए? इन्होंने हस्ताक्षर किए थे दोस्तों अफगानिस्तान के शासक के साथ। ऑप्शन नंबर एक सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, विलियम जोन्स द्वारा निकल निकाला गया पत्र था। ये था दोस्तों एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल। इसकी स्थापना हुई थी सत्रह सौ चौरासी में। सत्रह सौ चौरासी में कलकत्ता में इसकी स्थापना हुई थी, ये बात आप याद रखेंगे। ऑप्शन नंबर दो हमारा सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बारह, मुंबई में गेटवे ऑफ इंडिया किस वास्तुकला शैली में बनाया गया था? ये बनाया गया था दोस्तों भारत और अरबी में, 1911 में ये बनाया गया था, ये बात आप याद रखेंगे। ऑप्शन नंबर तीन सही आंसर हमारा हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तेरह, बंगाल और पंजाब के विभाजन के लिए गठित परिसीमन आयोग का अध्यक्ष कौन था? ये था दोस्तों सिरिल रेडक्लिफ और ये आयोग बना था दोस्तों उन्नीस सौ सैंतालीस को, ये बात आप याद रखेंगे। ऑप्शन नंबर दो हमारा सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौदह, विशिष्ट तौर पर किसी निश्चित स्थान पर पाए जाने वाले पौधों और जंतुओं की प्रजाति क्या कहलाती है? ये कहलाती है स्थानिक प्रजाति। ऑप्शन नंबर चार सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, कमरे के तापमान पर निम्न में से कौन सी धातु तरल अवस्था में रहती है? ये रहती है पारा। ये क्वेश्चन मैंने आपको पिछले प्रैक्टिस पिछले प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर में भी सॉल्व कराया है, आप वहाँ पर जाकर इसको देख सकते हैं। ऑप्शन नंबर चार हमारा सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सोलह, भारतीय संविधान के ग्यारहवें भाग में किसका वर्णन किया गया है? इसमें वर्णन किया गया है दोस्तों केंद्र और राज्यों के बीच संबंध का। किसका संबंध दिया गया है दोस्तों? केंद्र और राज्यों के बीच संबंध का। आर्टिकल इस भाग में आर्टिकल 245 से लेकर 255 तक इसमें आर्टिकल आते हैं, ये बात आप याद रखेंगे। ऑप्शन नंबर चार सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह, देवेंद्र झाझरिया ने रियो ओलंपिक 2016 में निम्न में से किस खेल के लिए स्वर्ण पदक जीता था? इन्होंने स्वर्ण पदक जीता था भाला फेंक के लिए। ऑप्शन नंबर चार सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में पुरुष साक्षरता दर कितनी है? इसमें है दोस्तों बयासी पॉइंट चौदह परसेंट और जो फीमेल की साक्षरता दर है दोस्तों, फीमेल की जो साक्षरता दर है वो है दोस्तों पैंसठ पॉइंट फोर सिक्स परसेंट और जो इन टोटल इंडिया की जो साक्षरता दर है वो है चौहत्तर पॉइंट ज़ीरो फोर परसेंट और सबसे अधिक जो साक्षरता दर है वो वो है दोस्तों केरल राज्य की, जिसमें 94 परसेंट लोग पढ़े लिखे हैं। 94 परसेंट वहाँ की साक्षरता है केरल की, ये बात आप याद रखेंगे। ऑप्शन नंबर तीन हमारा सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, हिंदू मंदिरों में एक छोटा कमरा जिसमें उनके मुख्य देवता स्थापित होते हैं कहलाता है, ये कहलाता है गर्भगृह। ऑप्शन नंबर दो सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बीस, लक्षद्वीप का एकमात्र हवाई अड्डा कहाँ स्थित है? ये स्थित है दोस्तों आपका अगत्ती में और इसका उद्घाटन हुआ था सोलह अप्रैल सोलह अप्रैल उन्नीस सौ अट्ठासी को, उन्नीस सौ अट्ठासी को इसका उद्घाटन हुआ था। ऑप्शन नंबर चार सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, भारत के किस एकमात्र राज्य का अपना अलग संविधान है? यह है दोस्तों जम्मू कश्मीर का, लेकिन अब नहीं रहा। पाँच अगस्त पाँच अगस्त 2019 को संविधान से आर्टिकल 370 रद्द कर दिया गया है, तो ये बात आप याद रखें। ऑप्शन नंबर चार सही आंसर हमारा हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बाईस, हूवर बांध किस नदी पर निर्मित है? ये निर्मित है दोस्तों कोलोराडो पर। ऑप्शन नंबर चार सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तेईस, 1924 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का वह अधिवेशन कहाँ आयोजित किया गया जिसकी अध्यक्षता गांधी जी ने की थी? ये आयोजन किया गया था दोस्तों बेलगाम में, और बेलगाम आपका स्थित है कर्नाटक में, ये बात आप याद रखेंगे। ऑप्शन नंबर चार सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, निम्न में से किस महासागर में धारा की दिशा का पूर्ण विपर्यास देखा जा सकता है? ये देखा जा सकता है दोस्तों हिंद महासागर का। ऑप्शन नंबर तीन सही आंसर हो जाएगा। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, शहरी इलाकों में रहने वाले व्यक्ति के लिए आवश्यक न्यूनतम कैलोरी है, यह दोस्तों इक्कीस सौ कैलोरी, और जो ग्रामीण ग्रामीण क्षेत्र में जो लोग रहते हैं उनके लिए है चौबीस सौ कैलोरी। ये बात आप याद रखेंगे। ऑप्शन नंबर चार सही आंसर हमारा हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, बीमारियां फैलाने वाले सूक्ष्म जीव कहलाते हैं। ये कहलाते हैं दोस्तों पैथोजन। बीमारी पांच तरीके से फैलती है, पहली बैक्टीरिया के द्वारा, दूसरी वायरस के द्वारा, तीसरी कवक के द्वारा, चौथी प्रोटो प्रोटोजोआ के द्वारा, पांचवी फैलती है दोस्तों कीड़े के द्वारा। तो ऑप्शन नंबर दो हमारा सही आंसर यहाँ पर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, भूमध्य रेखीय क्षेत्रों में किस प्रकार की वर्षा आम है? यह दोस्तों संवहनीय वर्षा। ऑप्शन नंबर दो सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, निम्नलिखित में से कौन सी नदी अरब सागर में जाती है? ये जाती है दोस्तों आपकी ताप्ती नदी, मध्य प्रदेश से ये नदी निकलती है। ऑप्शन नंबर दो सही आंसर हो जाएगा। Question number twenty nine, Ranji trophy जिसका नाम राजकुमार रणजीत सिंह के नाम पर पड़ा, निम्न में से किस खेल से संबंधित है? ये संबंधित है आपकी क्रिकेट से। ऑप्शन नंबर चार सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तीस, निम्न में से किस खेल या स्पर्धा में खेलने के लिए बॉल की आवश्यकता होती है? ये आवश्यकता होती है दोस्तों टेबल टेनिस में। कराटा जो है ये आपका हाथों से खेला जाता है, शतरंज भी आपका बैठ के ही खेला जाता है हाथों में, इसमें गिट्टियाँ होती हैं। कुश्ती भी आपकी हाथ से खेली जाती है, लेकिन टेबल टेनिस में आपको बॉल की ज़रूरत पड़ती है। ऑप्शन नंबर तीन सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारा question number twenty one thirty one, केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली के मुख्यमंत्री की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? ये की जाती है दोस्तों भारत के राष्ट्रपति के द्वारा। ऑप्शन नंबर तीन सही आंसर हो जाएगा। Question number thirty two, question number thirty two, ईंधन के कैलोरी मान को किस प्रकार व्यक्त किया जाता है? इस इसे व्यक्त किया जाता है दोस्तों ऑप्शन नंबर एक किलो जूट प्रति किलोग्राम से। ऑप्शन नंबर एक सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, भारतीय संविधान की छठी अनुसूची में निम्न में से किस राज्य के संबंध में प्रावधान नहीं है? यह दोस्तों सिक्किम के लिए। ऑप्शन नंबर तीन सही आंसर हो जाएगा। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर Thirty four, question number thirty four है हमारा, स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना का पुनर्गठन किस रूप में किया गया? ये किया गया था दोस्तों आपका राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन के रूप में। ऑप्शन नंबर चार सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, ग्राम एवं कुटीर उद्योग समिति को और किस नाम से जाना जाता है? इसे जाना जाता है और कर्वे समिति के नाम से। लघु उद्योग समिति की जो स्थापना हुई थी 1955 में हुई थी, ये बात आप याद रखेंगे। ऑप्शन नंबर एक सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, भारतीय संविधान का निम्न में से कौन सा अनुच्छेद उपाधियों के निलंबन से संबंधित है? यह दोस्तों आपका आर्टिकल 18। बुक में जो आंसर दिया गया वो दिया गया इसका आर्टिकल 24, लेकिन आर्टिकल 24 गलत है यहाँ पर, अनुच्छेद 18 यहाँ पर सही हो जाएगा। अनुच्छेद 18 आपका उपाधियों का अंत करता है, ये बात आप याद रखेंगे। ऑप्शन नंबर दो सही आंसर हमारा हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, भारत में द्वितीय पंचवर्षीय योजना की अवधि थी, इसकी अवधि थी दोस्तों आपकी 1956 से 1961 तक। ऑप्शन नंबर तीन सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, बहुकोशिकीय अलैंगिक प्रजनन वाले खंडित जीवों का समूह क्या कहलाता है? ये कहलाता है आर्थ्रोपोडा। ऑप्शन नंबर तीन सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, प्लासी का युद्ध कब हुआ? प्लासी का युद्ध हुआ था दोस्तों आपका सत्रह सौ सत्तावन में। ऑप्शन नंबर एक सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चालीस, भारतीय संविधान के राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों की प्रवृत्ति है, इसकी प्रवृत्ति है दोस्तों गैर न्यायिक। राज्य के नीति निर्देशक तत्व भाग चार के अंतर्गत आते हैं, संविधान के भाग चार के अंतर्गत आते हैं और इसमें आर्टिकल आते हैं आर्टिकल छत्तीस से लेकर आर्टिकल इक्यावन तक, ये बात आप याद रखेंगे। और राज्य के नीति निर्देशक तत्वों को डीपीएसपी भी कहते हैं। क्या कहते हैं? डीपीएसपी इनको शॉर्ट में कहते हैं। ऑप्शन नंबर चार हमारा सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन, उन्नीस सौ छह में हुए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे? इसके अध्यक्ष थे दोस्तों दादा भाई नौरोजी और ये अधिवेशन कलकत्ता में हुआ था, ये बात भी आप याद रखेंगे। ऑप्शन नंबर एक सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू, निम्न में से किसका संबंध गोल क्रांति से संबंधित है? इसका संबंधित है दोस्त, इसका संबंध है दोस्तों आलू से, आलू से इसका संबंध है। ऑप्शन नंबर दो सही आंसर हो जाएगा। गोल क्रांति के जो है जनक का पता नहीं लग चुका है, ये बात आप याद रखेंगे। ऑप्शन नंबर दो सही आंसर हो जाएगा। Question number forty three, two hands snatch निम्न में से किस खेल या स्पर्धा से संबंधित शब्द है? ये संबंधित है दोस्तों भारोत्तोलन से। ऑप्शन नंबर एक सही आंसर हो जाएगा। Question number forty four, ISU महासागरीय धारा किस महासागर में बहने वाली धारा है? ये बहती है दोस्तों आपकी प्रशांत महासागर में। ऑप्शन नंबर चार सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव, प्रसिद्ध चिकनकारी कढ़ाई मूलतः किस राज्य में होती है? ये होती है दोस्तों आपकी उत्तर प्रदेश में। ऑप्शन नंबर तीन सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स, निम्न में से किस शासक ने दिल्ली में जामा मस्जिद का निर्माण करवाया? ये करवाया था दोस्तों शाहजहां ने।
सोलह सौ सोलह सौ चौवालीस से लेकर सोलह सौ छप्पन के बीच इसका निर्माण कराया था। ये बात आप याद रखेंगे। ऑप्शन नंबर तीन हमारा सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन, केंद्र शासित प्रदेशों में उपराज्यपाल और प्रशासकों की नियुक्ति का उत्तरदायित्व निम्न में से किस मंत्रालय के पास होता है? ये होता है दोस्तों गृह मंत्रालय के पास। ऑप्शन नंबर दो सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट, दर्पण के समान समतल सतह से परावर्तन क्या कहलाता है? ये कहलाता है दोस्तों आपका नियमित परावर्तन। ऑप्शन नंबर दो सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन, द्रवों के द्वारा आरोपित घर्षण बल और क्या कहलाता है? ये कहलाता है दोस्तों ड्रैग। ऑप्शन नंबर तीन सही आंसर हो जाएगा। हमारा लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों, निम्न में से किस कारण के फलस्वरूप केंद्र शासित प्रदेश पुदुचेरी का निर्माण किया गया था? इसका निर्माण किया गया था दोस्तों सांस्कृतिक विशेषताओं के, के कारण। ऑप्शन नंबर तीन सही आंसर हो जाएगा। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो इसको लाइक करना, शेयर करना। चैनल पर अगर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। Thanks for watching, thank you.